विभिन्न उत्पादों के बाहर और भीतर चिपकाए जाने वाली पतली प्लास्टिक थैली और कवर को नहीं कोई कूड़ा कचरा बीनने वाली एजेंसी उठाती है और नहीं इनका कभी रिसाइकल और निस्तारण होता है। बेहद हल्के इन प्लास्टिक का बाजार में भी कोई भाव नहीं। इन्हें मल्टी लेयर प्लास्टिक एमएलपी कहते हैं। पहली बार इन्हें एकत्र कर सीमेंट प्लांट और पूर्वी दिल्ली नगर निगम के वेस्ट टू एनर्जी प्लांट तक पहुंचाने का काम शुरू हुआ है। Indian pollution control association आईपीसीए ने पायलट योजना के तहत बीते सात महीनों में 900 टन एमएलपी कचरा बटोरा है। साथ ही इस बेभाव कचरे से बिजली भी बनाई है। आईपीसीए के निदेशक आशीष जैन ने बताया कि हर रोज दो से तीन टन एमएलपी कचरे की छंटाई और संग्रहण का काम किया जा रहा है। देश के अलग अलग हिस्सों से कूड़ा कचरा बीनने वाली एजेंसियों की मदद से बीते सात महीनों में अब तक 900 टन एमएलपी इकट्ठा किया गया है। इन्हें एसीसी और अंबुजा सीमेंट व गाजीपुर लैंडफिल साइट पर मौजूद वेस्ट टू एनर्जी प्लांट को बिजली बनाने के लिए भेजा जा चुका है। आशीष जैन ने बताया कि एमएलपी का रिसाइकल कभी नहीं होता। ज्यादातर रोजमर्रा के सामान से बड़ी मात्रा में एमएलपी कचरा पैदा होता है। यह नदी नालों में तो जा ही रहा है। इन्हें कोई उठाता और खरीदता भी नहीं क्योंकि इनका कोई मूल्य नहीं है। ऐसी प्लास्टिक प्रदूषण और गंदगी की बड़ी वजह है। पान गुटखा कंपनियों के पैकेट हों या फिर नमकीन बिस्कुट के पैकेट, सभी एमएलपी हैं। आईपीसीए के मुताबिक हर रोज दो से तीन टन कचरा इकट्ठा होता है। बीते वर्ष नवंबर में इसकी शुरुआत की गई थी। वीकेयर नाम से इस पायलट योजना में PepsiCo India Holdings Private Limited, Nestle India Limited, Perfetti Van Melle India Private Limited, Dabur India Limited और धर्मपाल सत्यपाल लिमिटेड के साथ पूर्वी दिल्ली नगर निगम के साथ सहयोग का करार किया गया है। अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। हम आपको लगातार ऐसे ही वीडियो और ब्रेकिंग न्यूज दिखाते रहेंगे। धन्यवाद।